तो हमास और हिजबुल्ला की डबल खत्रे को लेकर इसराइल में बहुत घबराहट है इन दोनों ने अब ऐसे हमले करने शुरू कर दिये हैं जिसमें इसराइल बुरी तरह से फस्ता हुआ नजर आ रहा है लेकिन नेतन यहु के सलहकार इसे इसराइल के लिए मौत का फंदा बता रही हैं हालाकि इसराइल के बात करें तो इसराइल के पास अब दो विकल्ब बचे हैं या तो वो सीजफायर कर दे या फिर इस युद को लंबे वक्त तक लड़ने के लिए तयार है लेकिन इसराइल सीजफायर करना नहीं चाता लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह है कि लंबा युद लड़ने के लिए उसके पास अब हतियारों की कमी भी होने लगी है और हमास अब इसी बात का फायदा भी उठाने लगा है वीडियो के एक-एक फ्रेम को बहुत गोर से देखिए हमास अपने से कई गुना शक्तिशाली इसराइल की सेना से कैसे लड़ रहा है यह वीडियो इसका उदारण है हमास के लड़ाके बेहद सस्ते रॉकेट जिनकी कीमत कुछ सौ डॉलर भी नहीं होगी जमीन से दाग रही है इतना सस्ता और जोगार का रॉकेट हमास में तयार किया है कि इसराइल पहुंचक का है इन सस्ते से रॉकेट के लिए इसराइल को अपने लाखों डॉलर की मिसाइलें खर्च करनी पड़ रही है क्योंकि घाजा की ओर से आया एक तिनका भी इसराइली डिफेंस के टार्गेट पर है और वो इसराइल की सीमा में दाखिल हो उससे पहले नर्तो नाबूत किया जाना जरूरी है हथियार शास्त्र समझे और युट में इसराइल के नुक्सान को समझे हमास का सस्ता रॉकेट इसराइल की महली बेसाइब कीमा 100 से 500 डॉलर कीमा लाखों डॉलर इसराइली खुफिया अजेंसी और इसराइली एरफोर्स की सारी ताकत इन जैसे बेहत कमजोर और हलके रॉकेट को रोकने में लग रही है हमास के अलकुद्स ब्रिगेट में ऐसा प्रीन लगाया है कि इसराइल की परिशानी बढ़ गई है यहां आपको हमास के अलकुद्स ब्रिगेट के बारे में जरूर जानना चाहिए क्योंकि इसराइल के खिलाफ हमास की लड़ाई में अलकुद्स ब्रिगेट फ्रंट लाइन पर लड़ रहा है अलकुद्स ब्रिगेट घाजा में हमास के बाद नमबर दो संगठन है 1981 से ये संगठन फिलिस्तीन में इस्लामिक राज स्थापित करने के लिए इसराइल के साथ हिंसक चंग लड़ रहा है अलकुद्स के टॉप लीडर का नाम है जियाद अलनाखल ये खुद सीरिया की राजधानी दमिश्क में रहते हैं लेकिन वहीं से अपने लड़ापों को अड़र देते रहते हैं हमास कैसे इसराइल की वार इस्ट्रडिली का दूर निकाल रहा है इसकी कुछ और बीटेल आपको आगे दिखाएंगे क्योंकि युद्ध में जीद की गैरंटी आर्थिक नौकसान की तुलना में हमेशा बड़ी होनी चाहिए लेकिन इसराइल के साथ ऐसा नहीं हो रहा युद्ध में इसराइल को इतने बड़े पैमाने पर अपने संसाधनों और हथियारों का इस्तेमाल करना पड़ रहा है कि अमेरिका से अब इनकी सप्लाई शुरू हो गई है ठीक यहीं किस्सा युक्रेन में भी हुआ था दरसल युक्रेन में युक्रेन की सस्ते मिसाईलों के खिलाप रूस को अपने करोडों डॉलर की मिसाईलों का इस्तेमाल करना पड़ रहा था हमास के सस्ते रॉकेट के खिलाप इसराइल अपने महंगे मिसाईलों का इस्तेमाल कर रहा है यानि गाजा को जलाने की कीमत इसराइल को भुगतनी पड़ रही है इसराइल ने इससे बचने के लिए आस्पांग में अपनी सबसे ख़तरनाथ परिंदे में से एक कोप पिंजरे से बाहर निकाला है इस परिंदे वाले हथियार की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि इसराइल पर हमले के बाद हमास के लड़ा के सुरंगों में छिप जाते हैं जिसकी वज़े से इसराइल की सेना को उन्हें ठिकाने लगाने में परिशानी होती है हमास ने गाजा में करीब 500 किलोमीटर लंगी सुरंगे बना रखी है ये सुरंगे गहनी आबादी वाले इलाकों से होकर गुजरती है और हमास के इन सुरंगों का ठाह लगा पाना इसराइल की सेना के साथ वहां की कुफ्य आइजनसी मुसाद के लिए भी चुनोती बन गया है इसराइल की मीडिया के मुताबिक इसी लिए इसराइल ने अपने सबसे ताकतवर जासूसी ध्रोन एलबिट हरमेज 450 को गाजा में उतार गिया है ताकि जमीन के नीचे बसी हमास की दुनिया का धक्षा निकाला जा सके और वहाँ छिपे हमास के एक एक लड़ाके को मौत के घाट उतारा जा सके इसराइली मीडिया का दाबा है कि ये जासूसी ध्रोन निकरानी के लिए बेहत कारगर है इसे इतना ताकतवर माना जाता है कि ये बाताल में छिपे दुश्मन का भी पता लगा सकता है इसराइल की मीडिया के मुताबि ये ड्रोन एक बार में करीब 20 घंटे तक उड़ान भर सकता है इसकी रेंज करीब 300 किलोमीटर तक बताई गैं एलवेट हरमेस 450 ड्रोन करीब 170 किलोमीटर प्रती घंटे की रफटार से उड़ान भर सकता है और सबसे खास से इसका रेडार सिस्टम जो जमीन के नीचे होने वाली हलचल का भी पता लगा सकता है वो भी 18,000 फीट की उचाई पर उड़ान भनते हुए इसराइल के पास दुनिया की सबसे लिटिस तक्नीप वाले ड्रोन मौझूद है इसराइल के पास हमास के खिलाफ लड़ने के लिए भी बहुत से हथियार भी है जिनका इस्तिमाल इसराइल यूद जारी रहा तो जरूर कर सकता है दूसरी और ड्रोन के स्थे पर हमास भी कंजोर नहीं है कामिकाजी ड्रोन टेक्नलोची को इरान के जरीए हमास के आतंगवादियों तक पहुचाया गया है इसके जरीए इसराइल की फोज के हरे एक मुव्मिन्ट को हमास के लड़ा के पहले ही जान लेते हैं काले रंग का कामिकाजी ड्रोन आतंगाती हमला पर है इसी ग्रोन के जरिये अभी तक ITF के खिलाफ हमास ओपरीशन को अन्जाम देते आया है ये योक्रेन में इस्तिमाल किये जा रहे इरान के शाहिद ग्रोन का सस्ता वर्जन है हमास की सुरंगों में अभी काफी हत्यार बचे हुए है जिससे जमिंदूज की ये बिना हमास का संपून विनाश संभो नहीं है लेकिन इस्राइल के साथ परिशानी ये है कि हमास सी अखिला दुश्मन नहीं है लेबनन के हिजबुला भी है यमन के हूथी विद्रोही भी है जिनकी ओर से हमास के समर्थन में इस्राइल पर मिसाइलों और रॉकेट से हमले हो रहे हैं हालात इतने बत्तर हैं जैसे कभी भी किसी विवक्त तीसरा विशुयत भड़ा पुठ है जिशामन के हूथी विद्रोहियों ने फिर इस्राइल को निशाना बनाने की कोशिश की है इस वक्त लेपनन के हेजबुला से भी जादा हमले इस्राइल पर हूथी कर रहे हैं इन हूथी विद्रोहियों का आका है एरान हूथी विद्रोहियों के मिसाइल लाल सागर से हूती हुई दक्षने इस्राइल के इलट शहरे में गिरने वाली थी लेकिन इस्राइल ने लाल सागर से आती हुई उन वलेस्टिक मिसाइलों को मार गिराने का दावा किया क्योंकि दक्षने इज्राइल के इलग शहर में उसका Aero 3 मिसाइल डिकन्ट सिस्टम देना थे जिसने हुथी विद्रोहियों के मिसाइलों को पहचान कर मार गिरा है हुथी विद्रोहियों को रोकने के लिए अमेरिका ने लाल सागर में अपना एरक्राफ्ट केरियर आइजन हावर उतारा है तो वही हिजबुल्ला के खिलाब भूमद सागर में जेराल फोर्ड पहरा दे रहा है इसराइल के पास खुद दुनिया का टॉप एरक्राफ्ट सिस्टम मौजूद है इसराइल इस वक्त गाजा में अपनी पूरी ताकस से जुटा हुआ है हमास के अंतिम लडाके की मौत तक शमन सियाती मिसाइल को इसराइल के एरो 3 मिसाइल डिफेंस सिस्टम ने नश्ट कर दिया इसराइल का एरो 3 मिसाइल डिफेंस सिस्टम सठी खमले करने में माहिर है और मिसाइल को ट्रैग करके उसे हवा में तबाह करने का दम रखता है इस्राइल ने जब Aero Free Missile Defense System का टेस्ट किया था तो ये 100% सफल रहा था हमास किसी भी इस्तर पर इस्राइल के सामने नहीं टिट सकता लेकिन सवाल है कि इस युद्ध का अंध क्या है क्या किसी साज़िश के तयाद पर शिमी इशिया को जलाने की कोशिश की जा रही है क्योंकि इस वक्त जो साफ दिख रहा है वो ये कि गाजा की आग में आम फिलिस्तीनी मर रहे है लेकिन उस आग में कई दूसरे देश हाथ सेख रहे है दरसर रूस, इरान और चीन ये तीनों नहीं चाहते हैं कि महौल सान्थ हो क्योंकि इन तीनों देशों को पता है कि पस्षी मेसिया उनके दूस्मन अमेरिका की कमजोर कड़ी है और इस्राइल की वज़ा से अमेरिका दुनिया में अलग थलग पड़ता जा रहे क्योंकि गाजा में जो कुछ हो रहा है उसके लिए अमेरिका को भी जिमेदार ठहराया जा रहे ये तीनों देश से इसका फाइदा उठाना चाहते हैं और इसलिए पस्षी मेसिया के मुस्लिम देशों को अमेरिका के खिलाप हिन लोगों ने खड़ा करना शुरू कर दिया पस्षी मेशिया के मुस्लिम देशों की संख्या अच्छी खासी है अगर रूस, इरान और चीन को इरान, जोड़, होवे, लबन, ओमा, फिलिस्तीन, कदर, सौधी अरब, सीरिय, तुर्की, सैयुक तरव अमिरा और यमन जैसे देशों का साथ मिल गया तो फिर पूरी बाजी ही पलट सकती है इन सारे देशों के बीच इसरैल, अमेरिका के खिलाफ एक होने की ताकत उस लेवल पर कभी नहीं रही जैसा की दावा किया जाता रहा है सैयुक तरव अमिरात और इरान के बीच भी सोलगते मुत्पे हैं 22 देशों का अरब संगठ है, शब्दों का खेल खेल रहा है फिलिस्तीन में मानवी मदद के नाम पर कुछ ट्रकों को भेजे जाने के आलावा, इन देशों ने कोई कदम नहीं उठाया इरान के राशबति इवराहिम रईसी अपने शब्दों से ही परमाणू युद छेड़ते रहे हैं जमीन पर उनका एक भी शब्द सही नहीं उद्रा है, युद में कमजोर हमारा जानता है और हमास इस्रेल से बहुत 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 कमजोर है, लिहाजा घाजा चल रहा है, धूदों कब तक जलेगा, कोई नहीं जानता